Sir capital gain, capital gain में सबसे पहले हमने capital gain कब निकलेगा? जब सर एसेट्स बेच दोगे, और जब एसेट्स बेचोगे तो यानी उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं ट्रांसफर। ट्रांसफर का मतलब है जब आप किसी को बेच देते हो, लेकिन इसमें समझने वाली बात है कि कब आप transfer transaction regard as a transfer होगा और कब नहीं होगा, कब आप ट्रांसफर मान लीजिएगा और कब नहीं मानिएगा। पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मैं मेन उन पॉइंट पे बात करूंगा। एक तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एसेट्स, गिफ्ट दे दोगे तो भी ट्रांसफर नहीं माना जाएगा, और एमेलगमेशन वगैरह के कुछ पॉइंट्स थे। तो सबसे पहले हमने ट्रांसफर की बात करी थी कि कब ट्रांसफर माना जाएगा और कब नहीं माना जाएगा। सर अगली बात करते हैं नेचर ऑफ कैपिटल एसेट्स। काफी सारे बच्चे इसमें भी थोड़ा सा कंफ्यूज हुए। Sir nature of capital assets क्या है, जिसको मैंने टाइप ऑफ कैपिटल एसेट्स से बताया था। तो कैपिटल एसेट्स दो तरीके का होगा, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। आपका शॉर्ट टर्म में मैंने बताया जो 12 महीने हो, 24 महीने हो, 36 महीने हो, और इससे जितने ज्यादा होंगे वो चला जाएगा लॉन्ग टर्म में। तो सर 12 महीने में कुछ कैटेगरी है, 24 महीने और 36 महीने। सर 12 महीने में क्या था, शेयर्स वगैरह है, कुछ बॉन्ड है। 24 महीने में नॉन लिस्टेड शेयर, बिल्डिंग और म्यूचुअल फंड वगैरह जो बाकी बच जाते हैं, ज्वेलरी वगैरह चला जाता है लॉन्ग टर्म में। इसके बाद हमने देखा था मोड। इसमें काफी बच्चे पूछ रहे हैं सर ये आपने समझाया लेकिन इसको करना नहीं सिखाया। सर जितने भी हम क्वेश्चंस कर रहे हैं अभी तक, हम जितने भी क्वेश्चन कर रहे हैं, ये क्या है हमारा कंप्यूटेशन का मोड, यानी एक शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म में क्या है देखिए, जैसे मान लो मैं यहीं पे एग्जांपल लेके कर लेता हूं, मैंने लैंड खरीदा 5 लाख का और बेच दिया मैंने, सोल्ड कर दिया सर 20 लाख का, सिंपल सी बात है। तो सेल कंसिडरेशन में कितना लोगे, 20 लाख। एक्सपेंस ट्रांसफर जीरो है तो ये आ गया 20 लाख। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सीधा ले लोगे 5 लाख, इंप्रूवमेंट है नहीं तो 15 लाख रुपए शॉर्ट टर्म capital gain आ गया। सिर्फ चौवन बी और चौवन डी यहाँ पे अलाउड होता है, तो चौवन बी चौवन डी यहाँ से माइनस कर देंगे, अगर नहीं है तो नहीं करेंगे हम। तो ये हमारा आ गया, तो ये लो हो गया मोड। तो काफी बच्चे परेशान होते हैं सर ये तो आपने कराया नहीं, क्योंकि इसका सवाल भी नहीं आता। और जितने भी लॉन्ग टर्म के हम क्वेश्चन कर रहे हैं सारा यही तो कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म वाले में क्या होगा सर, लॉन्ग टर्म वाला में कंसिडरेशन लेस ट्रांसफर अगर है तो कर देते हैं। फिर इंडेक्स, इंडेक्स का मतलब पता ही क्या है, जैसे ये 5 लाख का अगर लॉन्ग टर्म होता है तो 5 लाख इंटू में 317 याद आ रहा होगा आपको, डिवाइडेड बाय 100, कुछ इस तरीके से। तो यही कंप्यूटेशन मोड है। इसमें नोट में ध्यान देने वाली बात क्या है सर, कुछ एसेट्स पे इंडेक्सेशन नहीं होगा और हमेशा शॉर्ट टर्म माना जाएगा। डेप्रिशिएबल एसेट्स, डेप्रिशिएबल एसेट्स बहुत बड़ा एक चैलेंज है जो सेक्शन 32 में कवर करेंगे। मैंने सैलरी के टाइम पे भी छोड़ दिया ये, हाउस प्रॉपर्टी में तो आया नहीं, और मैं capital gain के टाइम भी छोड़ूँगा, मैं सीधा पीजीबीपी में से कवर करूँगा। पहला क्लास ही मैं इसी से स्टार्ट करने वाले हैं हम। लिस्टेड शेयर, इसका भी इंडेक्सेशन नहीं होगा sir. In case of cost of improvement वही बातें बताई गई, अगर प्रीवियस ओनर का है तो प्रीवियस ओनर का लेना है, और एक चार से पहले लोगे तो नहीं लोगे, और शेयर्स को बेचा जाएगा तो। अब आता है, हमने ये भी देखा था, याद है कि सर इसके अंदर गुडविल के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल भी हो सकता है, और मार्केट वैल्यू अगर खरीदा है तो। इसके बाद शेयर्स में था बोनस शेयर, पहले में हम लेंगे, बाद वाले में हम जीरो ले लेंगे। रिनाउंसी, रिनाउंसर, राइट इशू, और फिर अदर हमने शेयर्स की भी बात करा था किसमें क्या इंडेक्सेशन लगेगा किसमें नहीं लगेगा। तो ये सारा पॉइंट हमने कवर किया था पहले। सर 45 के कुछ स्पेशल केसेस जैसे लॉस बाय फायर, जैसे स्टॉक ट्रांसफर, जैसे एमेलगमेशन, पार्टनरशिप, और ये सारी चीजें करी। हालाँकि du कहता है, du का कहना है कि ये स्पेशल केस है और ये हम आपसे एग्जाम में नहीं पूछेंगे। du ने क्लियरली मेंशन किया हुआ है, जो कंटेंट du लेगा मैं लास्ट में करूँगा। मेरा मोटिव है अभी मैं सब कुछ बता दूँ, उसके बाद मैं बता दूँगा कि आपका फोकस एग्जाम टाइम पे आएगा ना, एग्जाम से 10 दिन पहले, तब मैं जाके बताऊँगा सर ये ये चीजें आपको du पूछेगा। तो ये वाला पॉइंट हालाँकि बोला हुआ है कि हम नहीं पूछेंगे भाई, तुम्हें पढ़ना है पढ़िए, नहीं पढ़ना है मत पढ़िए, लेकिन मैंने फिर भी आपको ये बता दिया जितना भी पॉइंट था। सर इसी का आगे का पार्ट था ये, आप पढ़िएगा जरूर। आगे आता है टैक्स ट्रीटमेंट एडवांस फॉरफीचर। शायद जहाँ तक मुझे याद है हमने किया था ये, या नहीं किया था? किया था। तो मैंने बोला था चार्ट में मिल जाएगा ऑल दो, इसको अलग कर देते हैं, इसको अलग समझेंगे। अरे सर एक एक करके देख लेते हैं, लास्ट क्लास में किया हालाँकि। एडवांस फॉरफीचर सर एडवांस फोरफीचर में क्या करा था? लास्ट क्लास में एक बीच में क्वेश्चन आया था, उस क्वेश्चन पे हमने एडवांस फोरफीचर देखा था। एडवांस फोरफीचर में क्या था सर? 2014 की मैंने बात करी थी। जिन बच्चों ने नोटिंग किया है फाइन, जिन्होंने नोटिंग नहीं किया टेन ईयर के अंदर है आपके। कहता है कि टैक्स ट्रीटमेंट अगर फोरफीचर किया आपने एक चार दो हजार चौदह से पहले, एक चार दो हजार चौदह से पहले, तो amount forfeiture always reduce from cost of acquisition before doing indexation. यही तो बताया था मैंने कि इंडेक्सेशन करने से पहले आप उसमें से माइनस करिए और फिर इंडेक्सेशन करिए, चौदह से पहले है तो। और कहता है if advance forfeiture by the current owner only then will be reduce from cost of acquisition. If forfeited by the previous owner then it will be reduced from cost of, uh, will not be reduced from cost of acquisition. अगर आपका प्रीवियस ऑनर ने किया है, प्रीवियस ऑनर समझ रहे हो ना क्या होता है, जैसे पिताजी ने अपने बेटे के नाम घर कर दिया तो बेचेगा तो बेटा ही कैलकुलेशन करेगा, लेकिन पिताजी प्रीवियस ऑनर है, तो अगर प्रीवियस ऑनर ने कोई फोरफीचर किया तो भैया उसको अलाउड नहीं करेंगे। बहुत छोटी सी बारीक सा पॉइंट है, लेकिन समझने वाली चीज है ये कि अगर पिताजी ने फोरफीचर किए हो और उसने हाउस ट्रांसफर कर दिया तो फिर वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस बाद वाला हो जाएगा। ये वाला पॉइंट मैं डिस्कस करना रह गया था तो आज कर लिया। अगर आफ्टर होगा तो sir the amount of forfeiture will be regard income from other source and it will be taxable in the year forfeiture. जिस साल फोरफीचर होगा उसी साल टैक्सेबल हो जाएगा, ना कि वेट करोगे आप। गवर्नमेंट ने ऐसा रूल पता है क्यों बनाया? आपने फोरफीचर पता है कब किया? फोरफीचर किया 1900, मान लेते हैं फोरफीचर आपने कर लिया 2000 में, घर बेच रहे हो 2020 में, तो सरकार की इनकम जो 2000 में हो जानी चाहिए थी वो कब हो रही है जाके 2000, तो 20 साल में सरकार का नुकसान हो गया। तो गवर्नमेंट ने कहा भाई इसको ना एक काम करते हैं, अदर सोर्स में डालते हैं। जिस साल फोरफीचर करा आपने, घर बेचा या नहीं बेचा मतलब नहीं है, फोरफीचर किया इसके ऊपर तो अदर सोर्स में जाके आप क्या करो, टैक्स दे दो। तो सरकार को इंस्टेंट टैक्स मिलने लग गया, इसलिए इन्होंने ये प्रोविजन फॉलो किया। तो सर ये जो था हमारा, ये था हमारा एडवांस फोरफीचर का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन आपके सामने है। हालाँकि क्वेश्चन आता तो फिर कर लेते हैं, लेकिन हम पहले कर लेते हैं। हाँ मैं क्वेश्चन समझाऊँगा नहीं, क्वेश्चन करेंगे सीधा, अभी देखते हैं। Stamp duty valuation value capital gain on real estate transaction. Real estate मतलब सर ये सिर्फ लगता है हमारा लैंड एंड बिल्डिंग पे। नॉर्मली होता क्या है, टैक्स की चोरी बहुत ज्यादा होने लग गई। सर टैक्स की चोरी का मतलब capital gain में खास करके। अब मैं सिंपल सी बात कहता हूं, एक घर है और इस व्यक्ति ने इस घर को खरीदा था पांच लाख का, मान लेते हैं एक राम है, इसने खरीदा था, और अपने आप को ही समझ लो आपने खरीदा था पांच लाख का, और आप इस घर को बेच रहे हो एक करोड़ का।
मैं मान लेता हूं इंडेक्सेशन इंडेक्सेशन लगा के दस लाख हो गया, तो आपको बाकी नब्बे लाख पे तो टैक्स देना चाहिए ना। और नब्बे लाख पे कितना टैक्स होगा? अठारह लाख। नब्बे लाख पे कितना टैक्स होगा? अठारह लाख। अठारह लाख रुपए टैक्स सरकार को देना है। इसके ऊपर फिर अलग से वो तो जाएगा ही, चार परसेंट एजुकेशन सेस और भी चीजें, सरचार्ज वगैरह जो है वो अलग। तो सर नब्बे लाख पे अठारह अठारह लाख रुपए टैक्स, टोटल उन्नीस लाख रुपए, और उन्नीस बीस लाख रुपए में तो फिर सोचो एक मकान और ले लेंगे हम तो, कहीं कच्ची कॉलोनी वगैरह में। तो आप खुद ईमानदारी से सोचो, आप खुद बताओ, मैं कहता हूं कि आपको टैक्स नहीं देना, कम देना चाहते हो, आप खुद भी तो कम देना चाह रहे हो, इसके लिए क्या करोगे? अब सर इसके ऊपर टैक्स आपका पता है कब लगेगा? जब आप ये सीधा एक करोड़ रुपए कहां ले लोगे, सरकार को तभी तो पता चलेगा कि एक करोड़ कहां ले लोगे आप, बैंक में। तब गवर्नमेंट आएगा भाई तुम्हारे पास एक करोड़ कहां से आया, इसके ऊपर टैक्स वगैरह दो। मगर आपने क्या करा, दस लाख रुपए ले लिया बैंक में, नब्बे लाख ले लिया किसमें, यानी आपने सर दस लाख रुपए ले लिया कहां पे, बैंक में। तो सरकार को पता क्या चला, ये मकान कितने का बिका, और नब्बे लाख रुपए तो आपने कैश में ले लिए। तो सरकार यहां पे पकड़ने में नाकामयाब हो गई, क्योंकि कैश ट्रांजैक्शन का कैसे आपस में बायर और सेलर ने आपस में कर लिया बातचीत कि भाई अगर ऐसा कुछ आता है तुम बोल देना दस का ही बेच खरीदा है, तुम्हारे लिए भी फायदा और हमारे लिए भी फायदा, तुमसे सरकार पूछेगी नहीं कि दस लाख लाए कहां से, और हमसे पूछेगी नहीं कि किस तरीके से था। तो बोला गया कि इस तरीके से आपस में बातचीत करके उन्होंने एक बात पे सहमति बना ली। गवर्नमेंट आई, गवर्नमेंट ने बोला भैया ये मकान तो कितने का बेचा है, तो उसने बोला जी दस का बेचा है, देखो बैंक में ट्रांजैक्शन है। उसके बाद बोला कि भाई, उससे पूछा बायर से, भाई तुमने खरीदा दस का है? बोला हाँ जी हमने दस का ही खरीदा है। यानी दोनों आपस में हो गए। और जो नब्बे लाख रुपए है उसको अपने घर में नहीं कहीं और रख दिया उसने पैसे, हो सकता है पॉसिबिलिटी। तो सरकार का यहाँ नुकसान देखो, अब अब देखा जाए तो दस लाख रुपए का बेचा, इंडेक्सेशन लगा के भी दस लाख आ गया तो टैक्सेबल इनकम अब अठारह लाख रुपए सरकार का खा गए। जो सरकार के हिस्से का पैसा था अठारह लाख रुपए, वो आपने एक रुपए भी टैक्स। तो सरकार को यहाँ पे एक कदम उठाना पड़ेगा, गवर्नमेंट को एक स्टेप तो लेना ही पड़ेगा यहाँ पे, और नहीं लेगा तो हमेशा ये चलता ही रहेगा लाइफ लॉन्ग तक। और एक डेली के एक प्रॉपर्टी बिकते हैं क्या? नहीं बिकते हैं, बहुत प्रॉपर्टी बिकते हैं। जहां पे प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन होता है ना, एक बार वहां पे जाके देखना, आपको एक एक हफ्ते का वेटिंग पीरियड मिलता है। आपने कोई मकान खरीदा, उसको रजिस्ट्रेशन करवाना है तो एक हफ्ते का वेटिंग पीरियड, सर इतनी लंबी लाइन है वहां पे।
गवर्नमेंट ने बोला कि एसएससी भाई हम समझ गए तुम्हारी चालाकी कि तुमने और जो बायर है आपस में बातचीत करके आपस में एक समझौता मत बना लिया, हमें पागल बना रहे हो। हम इस प्रॉपर्टी को कितने में बिकेगा ये हम बताएँगे अब, यानी अब ये गवर्नमेंट तय करेगा। income tax वाले बोलते हैं अब ये हम तय करेंगे, आपने तय कर लिया ठीक है, और हम भी तय करेंगे। यानी हम एक ऐसा ऑफिसर अपॉइंट करेंगे जिसे बोलेंगे जो कि बहुत ज्यादा इस फील्ड के अंदर एक्सपर्ट है, मतलब प्रॉपर्टी वगैरह को जल्दी से वो आकलन कर लेता है, जो कि बिल्कुल एक्सपर्ट है, हर जगह घूमता है, सही गणित लगा के सब कुछ बता देता है। और प्रॉपर्टी का रेट पता है कैसे तय होता है? सर्कल रेट होता है इनका। आप देखोगे ना तो हर एरिया का अपना एक सर्कल रेट चलता है। तो कभी प्रॉपर्टी अगर आपने देखा होगा तो घर पे देखना प्रॉपर्टी के पेपर पे सर्कल रेट के अकॉर्डिंग तय होता है और वो गवर्नमेंट डिसाइड करता है। तो जो होता है ना वो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूअर होता है। Stamp duty valuer, basically stamp duty का मतलब है प्रॉपर्टी का रेट, क्योंकि आपको जितने का प्रॉपर्टी खरीदोगे उसके ऊपर ये income tax तो बीस परसेंट जाएगा ही है, इसके अलावा आपको स्टैम्प ड्यूटी भी पेड करना पड़ता है पांच परसेंट रजिस्ट्रेशन करवाने पे। फीमेल के केस में एक परसेंट का रिलैक्सेशन होता है, मेल के केस में एक परसेंट ज्यादा होता है। तो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूअर बताता है कि आपका सर्कल रेट से इतना होगा। उन्होंने कहा कि भाई तुम इसको आप पांच लाख दस लाख का आप बोल रहे हो ना, दस का बेचा है, आप बोल दो दस हजार का बेचा है, हमें मतलब नहीं है। हमारा एक बंदा आएगा और इसका वैल्यूएशन लगाएगा। इसका बंदा आया और इसने बोला सर नब्बे लाख की प्रॉपर्टी है ये। गवर्नमेंट बोलेगा आपने पांच लाख का दिया है, आपने पांच रुपए का दिया है, हमें नहीं मतलब सर। हमारे ऑफिसर ने बोल दिया नब्बे का, आपने खरीदा था पांच का, आपका वैल्यूएशन करके यानी इंडेक्सेशन करके दस हुआ, वो नब्बे कह रहा है, टोटल अस्सी हो गया, अस्सी पे सोलह लाख रुपए टैक्स निकालो। तो अब जब ये गवर्नमेंट ये नियम लेके आई, पहले नहीं था, तो जब ये गवर्नमेंट नियम लेके आई तो क्या अब ये कैश में ज्यादा पैसा लेके कर लेगा कुछ? अब ये पूरा का पूरा ही कैश में ले ले तब भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि जैसे ही प्रॉपर्टी रजिस्टर होगा किसी और के नाम पे, फटाफट गवर्नमेंट को अगर डाउट हुआ तो गवर्नमेंट क्या करेगा, अपना वैल्यूअर बुलाएगा और उससे वैल्यूएशन करा के और अपने हिसाब से वो क्या करेगा, टैक्स को वसूल लेगा। लेकिन यहां पे डिस्प्यूट आ गया, वैल्यूअर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बता देता। मैंने बोला एक करोड़ का है, वैल्यूअर ने बोला सर एक करोड़ पांच लाख का है। मैंने बोला जब मैंने लिया ही एक करोड़ अकाउंट में, देख लो कैसे एक करोड़ पांच लाख, मैंने पांच हजार डिस्काउंट दे दिया पांच लाख रुपए, क्या करोगे तुम? तो यहां पे डिस्प्यूट हो गया थोड़ा बहुत। तो गवर्नमेंट ने बोला भैया एसएससी तुम ज्यादा टेंशन मत लो, आप जितना रेट बताओगे और वैल्यूअर बताएगा, तो दस परसेंट का अगर वेरिएशन रहा ना दोनों में तो हम आपकी बात सच मानेंगे। जैसे मैं कह रहा हूं कि एक लाख का प्रॉपर्टी बेचा, या एक करोड़ का एक लाख का प्रॉपर्टी बेचा और जो गवर्नमेंट अधिकारी है वो कह रहा है एक लाख दस हज़ार का प्रॉपर्टी बेचा। मतलब दस परसेंट का वेरिएशन बता रहा है। मेरी बात में और सरकार की बात में कितने परसेंट का फ़र्क आ रहा है? तो सरकार बोलता है, भैया, इतना ज़्यादा हम स्ट्रिक्ट नहीं होंगे, दस परसेंट, पाँच परसेंट तो ऊपर नीचे चलता है, हम आपकी बात को ऊपर रखते हैं, आपकी प्रॉपर्टी एक लाख की बिकी बात खत्म। लेकिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूअर बोलता है कि सर एक लाख ग्यारह हज़ार का बिका है तो डिफरेंस कितने का आ गया? बोला, अब दिक्कत है, हमने एक रेट फिक्स कर दिया, दस परसेंट तक तो हम आपकी ही बात मानेंगे, दस परसेंट से जैसे बियॉन्ड जाएगा तो हम किसकी बात मान लेंगे? अपनी बात मानेंगे, वैल्यूअर का, और वही डिसाइड करेगा कि प्रॉपर्टी कितने का था और इसी पे टैक्स देना पड़ेगा, अब हम आपकी बात कोई भी नहीं मानेंगे। तो बड़ी छोटी सी बात यह है। तो ये भी ठीक था प्रोविजन, पहले पांच परसेंट था, पुरानी किताबों में देखोगे तो पांच परसेंट मिलेगा, अब बढ़ा के कर दिया दस परसेंट। तो सर कहता है स्टैम्प ड्यूटी कैसे लगेगा? If asset sold more than the stamp duty valuation, अगर आपने एसेट्स को बेचा है, आपका एसडीवी, इसे एसडीवी भी बोलते हैं, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, एसडीवी बोलता है कि दस लाख का है और आपने बोला है सर सेल्स जो है वो ग्यारह लाख का है, यानी जो गवर्नमेंट का अधिकारी है वो बोलता है कि सर ये दस लाख का है, आपने बोला मैंने ग्यारह का बेचा, आप बताओ, तो गवर्नमेंट कहेगा भैया हमारा अधिकारी तो झूठ बोल रहा है, आप सही बोल रहे हो, ग्यारह लाख रुपए पे आप क्या करो, टैक्स दे दो। यानी गवर्नमेंट का फायदा किसमें है? ग्यारह में, तो गवर्नमेंट ही तो बोलता है अगर आपका एसेट सोल्ड करते हो more than stamp duty value यानी एसडीवी से ज्यादा, तो सेल कंसिडरेशन आपका एक्चुअल सेल वैल्यू माना जाएगा। ये बात समझ में आई आपको? लेकिन प्रॉब्लम कब आया? जब उससे कम में बेचा जाएगा। कहता है in case stamp duty valuation exceed ten percent sale consideration stamp duty will be taken. यानी एसडीवी बोलता है सर ग्यारह लाख है, मैंने बोला सर सेल्स सेल्स नौ लाख है, तो बीच का डिफरेंस परसेंटेज कैसे निकालोगे? एक ये भी चैलेंज है सर, डिफरेंस कैसे निकालते हैं? इन दोनों का डिफरेंस कितना है? दो लाख, नौ लाख, ग्यारह लाख, कितना है? अब इसके बेस ईयर मान लोगे, अपना जो सेल है ना वो मानोगे, सेल क्या है, इनटू में हंड्रेड करिए, ये परसेंटेज कितना चेंजेस है ये निकलेगा, डेल्टा लिख देता हूं। तो बताइए क्या चेंज आ रहा है यहाँ पे? मेरे पास तो कैलकुलेटर ही नहीं रहता है यहाँ पे। सर वीडियो लैग हो रही है, अच्छा वीडियो लैग हो रही है, रिफ्रेश मारते हैं। बताइए क्या चेंज आया परसेंटेज? मेरे हिसाब से दस से तो काफी ज्यादा आएगा।
कितना परसेंट आया सर? 22% का चेंजेस आ गया। यानी आपकी बात में और सरकार की बात में 22% का फर्क आ गया है। कहता है क्या, in case of stamp duty value यानी एसडीवी एक्सीड हो जाए 110%, 110 को छोड़िए 10% से ज्यादा एक्सीड हो जाए, देन सेल कंसीडरेशन क्या मानोगे? Stamp duty value as a consideration. यानी अब आपको क्या किस पे मानना पड़ेगा? इसके ऊपर। ये आपका इररेलेवेंट, आप झूठ बोल रहे हो इसका। समझ में आई बात आपको? अगर आपने सरकार के स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन से ज्यादा बोल दिया तब तो समस्या नहीं, सरकार बोलती है कोई बात नहीं चलने दो। लेकिन अगर कम बोल दिया तो कम में भी चलेगा, लेकिन 10% के अंदर अंदर, और 10% से जैसे एक्सीड करोगे तब बात नहीं बनेगी। चलो एक और एग्जांपल ले लेता हूं। एसडीबी बोलता है सर आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू 10 लाख, और आपने बोला सर हमारे प्रॉपर्टी की वैल्यू 9 लाख, या फिर मैं इसको चेंज कर देता हूं, आपने बोला 10 लाख और उसने बोला 11 लाख, 11 या थोड़ा और कम कर देता हूं। आपने बोला सर 10 लाख और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन बोलता है सर नहीं दस सर 10 लाख नहीं 10 लाख पचास हजार। अब दोनों की बातों में कितने परसेंट का फर्क है? 5% का, यानी 10 तो नहीं किया। तो आपको पांच दस परसेंट झूठ बोलना अलाउड है, सिंपल सी बात कहूं तो, उससे ऊपर नहीं बोल सकते। 5% का फर्क है तो गवर्नमेंट क्या कहेगी, हम आपकी वैल्यू को मान लेंगे। अब ऐसा करने के बाद क्या पता वाकई आपने अपने दोस्त को सस्ते में दिया है, रियलिटी भी हो सकती है ना। आपका दोस्त था, भाई मैं तेरे को 5 लाख में 10 का लिया था, ठीक है भाई तेरे से क्या कमाना, जितने का लिया था उतने का ले ले, और ये सच्चाई है। अब गवर्नमेंट यहां पे आ जाता है, नहीं भाई नहीं हम तो अपनी ड्यूटी बोलेंगे, भैया जब मेरे पास पैसा आएगा, आपके पास 10 लाख ही आया है और आप 18 लाख रुपए capital gain मांग रहे हो, तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा। हमारी प्रॉपर्टी हम डिसाइड करेंगे कितने का बेचेंगे। आप तब डिसाइड करिए जब हम आपसे झूठ बोल रहे हैं, आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं। लेकिन income tax वाले नहीं मानेंगे बात, बोलेगा नहीं भाई ऐसे नहीं चलेगा। फिर हम क्या कर देंगे, इसके अगेंस्ट केस जाएंगे, कोर्ट तो जाना ही पड़ेगा इसके बाद। कहता है if assessee not satisfy request AO refer the case valuation officer. अगर एसएससी बोलता है भैया income tax वालों तुमने जो ये बताया है ये हम नहीं मानेंगे, हम ऊपर एप्लीकेशन देते हैं, तो हम क्या करते हैं, एओ क्या होता है आपका, असेसिंग ऑफिसर होता है, ठीक है, income tax के अंदर पोस्ट होता है, एसटीओ होता है, एसटीओ कहते हैं, एओ होता है, और अलग-अलग कमिश्नर होता है, डिप्टी कमिश्नर अलग-अलग होता है। तो सर वो उनको हम एप्लीकेशन देंगे, एक चिट्ठी लिखेंगे कि सर हमारी बातों को सुनवाई किया जाए। अब से, उन्होंने क्या करा, एक और वैल्यूएशन ऑफिसर बिठा दिया। अब देखो तीन बातें हो गई, एक मैं, एक एसडीवी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन और एक और वैल्यूएशन ऑफिसर आ चुका है। अब क्या होगा, सेल कंसिडरेशन क्या मानेंगे? हालाँकि ये आपके एग्जाम से इतना पॉइंट नहीं है, लेकिन ये वाला तो मान के चलो इस बार एग्जाम में आएगा ही ये वाला पॉइंट। कहता है एक्चुअल सेल कंसिडरेशन और एसडीवी, ए बी पॉइंट हो गया, हायर ऑफ ए बी, यानी मान लो मैं रेज कर देता हूं उसको, मान लो आपका एक्चुअल सेल्स है पांच लाख, एसडीवी बोल रहा है छह लाख, तो आपको सी पॉइंट में पता है क्या लेना है, हायर इन दोनों में से क्या आएगा। अब वैल्यू एक कैलकुलेट, आप जो, जो वैल्यूएशन होगा कैलकुलेट कौन करेगा, वैल्यूएशन ऑफिसर। आपने जिसको रिक्वेस्ट किया सर इसका करिए, उन्होंने कहा सर ये होगा चार लाख, उन्होंने कहा क्या सर ये होगा चार लाख, तो कहता है value calculate by the valuation officer sale consideration lower of, अब इन दोनों में से जो लोअर होगा यानी आपका सेल माना जाएगा। तो जब उनके पास फैसला जाएगा तो वो कुछ इस तरीके से वो माइनस प्लस करके चलेगा। कब? जब आप अपील करोगे। अगर आपने अपील नहीं किया तब तो भैया आपको जो टैक्स है उस पर देना पड़ेगा। तो काफी इंपॉर्टेंट है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन। आप अभी फिलहाल के लिए ना इस वाले पॉइंट के ऊपर मैं स्टार बना देता हूं, बाद में भी कर लें, लेकिन आप मुझे जवाब दीजिए, ये दोनों पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। अगर ये दोनों पॉइंट आपको समझ में आ गया ना तो फिर हम आगे एक क्वेश्चन भी इसके ऊपर देखेंगे जो लास्ट ईयर एग्जाम में आया था अभी, तो मैं उसको देखूं, देखूंगा अभी। बताइए यहां तक क्लियर है? बड़ी बेसिक बेसिक से पॉइंट है सर। इसके बाद लास्ट ईयर फोरफीचर वाला भी हो गया और कुछ हमारे स्लम सेल वगैरह कुछ सेक्शन है, तो मैं दिखा दूंगा आपको कि du ने क्या बोला है कि इंक्लूड है, क्या बोला है एक्सक्लूड है, वो हम बाद में चर्चा करेंगे। यहां तक क्लियर हो गया। तो एक सवाल हम इस पे ले लेते हैं, ये वाला जो एग्जाम में आया था दो हज़ार, हालांकि कोविड के टाइम आया था, और मैं हर बार कहता हूं कि कोविड के टाइम वाले के क्वेश्चन को कंसीडर मत करिएगा, मतलब पेपर के पैटर्न को कंसीडर मत करिएगा। सर एसडीबी रिपीट अभी कर रहे हैं क्वेश्चन, सब रिपीट हो जाएगा। मेरा कहना है सर पेपर के पैटर्न को फॉलो मत करिएगा, लेकिन क्वेश्चन तो था सर, तो क्वेश्चन आप देख लें तो मैं कहूंगा बेटर होगा। सर क्वेश्चन आया हुआ है, कहाँ गया कहाँ गया, ये तो एचपी है, सॉल्यूशन किया तो था इसका, ये होगा दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस, बीस का पेपर में है। नहीं बीस के पेपर में भी आया हुआ है।
हम्म, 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 हम्म। चलिए सेकंड पार्ट, हम सिर्फ जो हमने अभी सीखा है, हालाँकि इसके दो पार्ट और है, आपके सामने जितना क्वेश्चन है इसी का आंसर करने वाले हैं हम। हर बच्चे को क्वेश्चन विजुअल है, एक बार देखिए क्वेश्चन विजुअल है। अभी एसडीबी रिपीट कर देंगे, कोई बात नहीं। क्वेश्चन क्लियर दिख रहा है? अपनी टेन ईयर के अंदर किताबों में ढूँढने का फायदा है नहीं, टाइम वेस्ट होगा, तो फिलहाल सिर्फ यहाँ देखेंगे हम। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। कहता है he had purchase a vacant land cost साठ लाख। सर इसने एक खरीदारी की है, चलिए सर जो लिखना होता है ऊपर लिख लेते हैं। कहता है एक इसने साठ लाख रुपए का परचेज किया है, मैं इधर लिखता भी जाता हूँ।
In financial year 2003-4 registration and expense 10%, कहता है इस पे रजिस्ट्रेशन खर्चा भी आया 10%, दैट इज 6 लाख। तो यानी ये प्रॉपर्टी मेरा जो खरीदारी है वो 66 लाख का पड़ेगा। यानी खरीदते टाइम पे जो मर्जी खर्चा करिए आप, वो आपका परचेज का हिस्सा माना जाएगा। समझ में बात? आगे कहता है ही construct residential house building said 75 lakh रुपए और उसके ऊपर 75 लाख रुपए का खर्चा कर दिया 4-5 में, यानी इंप्रूवमेंट, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट किया इसने 75 लाख का। कब किया सर? 5-6 में। आगे कहता है ही entered into agreement sale of said mister Vasu. Mister Vasu के साथ एग्रीमेंट का मतलब मिस्टर वासु से कहता है कि भैया हम बेच रहे हैं इन अगस्त 2021 में, और हर्ष जो था उसने रिसीव किया 15 लाख रुपए as a advance token money. अच्छा एक लाइन रह गई, मतलब उनसे फिक्स हुआ कि भैया आपको हम ये प्रॉपर्टी कितने का बेचने वाले हैं, 4 करोड़ यानी 400 लाख का बेचेंगे, और डील भी डन हो गया, डील डन हो गया। उससे हमने एडवांस पैसा भी ले लिया 15 लाख। कब डील डन हुआ ये? 2021। यानी हमारी कोशिश थी कि 2021 के अंदर इसे सोल्ड कर दिया जाए। कितने का सोल्ड कर दिया जाए? 400 लाख का, यानी 4 करोड़। आगे कहता है question, on the date of agreement receive 15 lakh advance, however mister Vasu not arrange the money on the due date, और ये पैसे इंतजाम नहीं कर पाया, hence advance money paid by him forfeited by mister Harsh ने फोरफीचर कर लिया। यानी ये 400 लाख रुपए का डील में एडवांस जो मिला था इसे 15 लाख, ये 15 लाख फोरफीचर हो गए। अब सर फोरफीचर के दो ट्रीटमेंट होते हैं। सर फोरफीचर के क्या दो ट्रीटमेंट होते हैं? या तो आप उसे अदर सोर्स के हिस्से को मानोगे, या तो आप उसे किसका मान लोगे, अदर सोर्स का हिस्सा मानोगे, या फिर आप मानोगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस। तो ये कैसे डिसाइड करोगे कि ये अदर सोर्स का हिस्सा है या फिर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस होगा? ये डेट के हिसाब से डिसाइड होगा, 2014 से पहले है या 2014 के, और हमारे सवाल में तो 2021 की कहानी है ये। तो ये सारा का सारा पैसा अगर देखा जाए तो सर ये पैसा हमारा capital gain का है ही नहीं, ये जाएगा अदर सोर्स। समझे बात आप? यानी जो इतनी सारी कहानी हमने पढ़ी है ये सिर्फ आपको पजल करने के लिए दिया जाएगा एग्जाम में।
इसका कोई रोल नहीं है जो हमने अभी तक देखा है थोड़ा बहुत। सर आगे क्या कहता है, ये फिर से एक व्यक्ति को पकड़ के लाया और एग्रीमेंट कर लिया राठी के साथ और बोलता भैया तेरे को तो अब हम 420 में बेचेंगे, यानी न्यू एग्रीमेंट कर दिया इसने 2022 में ही और बोला तेरे को बेचेंगे 420 लाख में। The sale deed was executed registered on 15/2/2000 और 15/2/2022 में ओके पैसे भी आ गए for the agreed consideration, but stamp duty value, लेकिन जो स्टैंप ड्यूटी वैल्यूएशन ऑफिसर है of the property was fix, उसने बोला भैया इस प्रॉपर्टी में मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है, 420 का बेचा है मेरे हिसाब से तो कितने का होगा, यानी सरकार कहती है कितने का होगा 450 का, आप कहते हो कितने का है 420 का। तो जो मैं यहाँ पे सेल कंसिडरेशन लूँगा सर वो कंसिडरेशन या तो सरकार की बात वाली वैल्यू लेंगे या अपनी वाली, डिपेंड करेगा। अगर 10% से ज्यादा का वेरिएशन हुआ तो सरकार की बात सच मानी जाएगी और 10% से कम का वैल्यूएशन वेरिएशन हुआ तो हम 420 अपनी बात को सच मानेंगे। आगे कहता है मिस्टर हर्ष ने पेड किया 1% brokerage on sale consideration receive, लेकिन सर किसी की भी बात माने सेल कंसिडरेशन पे जो हमारा एक्सपेंस होगा सर बेचा तो 420 का है, उसका 1%, 420 का 1% कितना होगा 4.2 लाख है ना। 420 का 1% निकालेंगे तो 420 में से नहीं 4 होगा ये, हाँ 4.2 लाख होगा, ठीक है। Subsequent mister Harsh made following investment, एक इन्वेस्टमेंट पीछे रह गया है, मैंने दो यहाँ पे दिखा दिए हैं। कहता है ही acquire residential house at Delhi 60 lakh का और एक दुबई में खरीद रहा है। तो बोला था भैया घर खरीदना है लेकिन अपनी मर्जी से नहीं, इंडिया में ही खरीदना है, ये ध्यान रखना बात को। कंफ्यूज करने के लिए क्या बोला, दो घर खरीदा, बच्चा देखेगा घर खरीदा है घर बेचा है, दे दो 54 में एग्जम्पशन, लेकिन घर कहाँ खरीदा है ये भी जानना। तो ये वाला जो इसने खरीदा है ना ये दुबई, तो बोला भैया तू दुबई जाके रह, इसका कुछ नहीं बेनिफिट देंगे। अब इंडिया में जो खरीदा उसका डिडक्शन मिलेगा 54 के अंदर, और कुछ इन्वेस्टमेंट और क्या। तो मुझे तो सबसे पहले जानने में मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सेल कंसिडरेशन क्या लूं मैं, 420 लूं या 450, आप बताइए फटाफट कमेंट में बताइए, 420 या 450।
420। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर इस पॉइंट में ना डाउट है, 420 और 450 हमें कैसे पता चले, हम पहले वेरिएशन देखेंगे। तो सर वेरिएशन कितने का हुआ और 30 लाख में जितने का हमने बेचा वो डिवाइड में रखेंगे, तो कितने का 420 और इनटू में 100 करेंगे। अगर ये 10% से अबव गया तब तो सरकार की बात सच, और 10% से बिलो रहा तो हमारी बात सच। तो कितने परसेंट आ रहा है, 7% आ रहा है, यानी 10% से ऊपर गया नहीं तो सरकार की बात अब हो गई झूठ। अब किसकी बात मानी जाएगी, हमारी बात। और हमने कितने का बेचा था, 420, तो यहाँ पे कितना लेंगे हम, 420 लाख। समझ में आया? कुछ बच्चे कह रहे थे डाउट है सर एसडीवी क्या कहना है नहीं कहना है। हाँ 7.14 परसेंटेज है, ठीक है विशाल, वो मैंने लिख दिया है अप्रॉक्स 7%, बिल्कुल सही, सभी बच्चों ने बोला 420। तो मैं, मैंने ये क्वेश्चन आपको, और अभी एग्जामिनर का ना ये मेन पॉइंट बना हुआ है, ये क्वेश्चन एग्जामिनर दे रहा है ऐसे क्वेश्चन को, क्योंकि अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ, पहले 5% था, अभी कुछ दिनों पहले ही इंट्रोड्यूस हुआ है, मतलब कह सकते हैं 2-3 साल पहले आया है, तो एग्जामिनर इसके ऊपर ज्यादा ट्रेंडिंग में है कि हम इस प्रकार के क्वेश्चन दें और फिर बच्चा इसके अंदर डिसाइड कर पा रहा है नहीं कर पा रहा। तो सर इसमें 10% वाला दिमाग में जिस बच्चे के होगा वो कर पाएगा। नेट सेल कंसिडरेशन फोर पॉइंट चार, अरे चार सौ पंद्रह, आगे करते हैं less cost of acquisition. Sir इसने 60 का नहीं खरीदा, 317, अब खरीदा कब था, तीन चार, तीन चार का इंडेक्सेशन देखिए, लेस कर देंगे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। सर 75 लाख का इंप्रूवमेंट कर दिया, कब किया सर 75 लाख का इंप्रूवमेंट, 5-6 का बताइए, 5-6 का बताइए, 100, अब इसको बता दीजिए टोटल करके, 1919, अरे वैसे ही बता दो ना, 66 को लेके बताओ आप, लैख में बताओ तो इतना थोड़ी आ जाएगा, 1919 लैक्स में बता दो मुझे, मैं क्योंकि ऊपर से लैक्स में लेके चल रहा हूँ, भले पॉइंट में आ जाए, माइनस करके कर देंगे अप्रोक्स आप। अरे यार लैख में बताना है, ये के क्यों आएगा? हाँ तो चार सौ चार लाख बीस हजार ही तो होगा। वन पॉइंट नाइन नाइन वन ना, माइनस कर दीजिए इसको, माइनस करिए। देखो ऑनलाइन वाले बच्चों ने जवाब सबने दे दिया, आप लोगों से माइनस नहीं हो रहा। कितने? यानी बीस लाख नवासी हजार रुपए का capital gain आ गया। अब इसने इन्वेस्टमेंट कितना किया सर? साठ लाख का, तो माइनस कर सकते हैं सेक्शन फिफ्टी फोर या नहीं? कर दीजिए सर। तो इसका टैक्सेबल इनकम क्या बन गया? मैंने हालाँकि यहाँ किया, मैं एक बार क्वेश्चन में दिखा दूँ, ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा भी था। कहता था इसने सब्सक्राइब एनएचआई बॉन्ड भी किया और इसके अंदर ए पार्ट के अंदर देखा जाए ना तो इसने ज्वेलरी वगैरह भी कुछ किया था, इसने डिस्ट्रॉयड हुआ, जो मैंने बताया था कि his stock machinery was damage destroyed by fire accident loss WDB. मैं सिर्फ बी पार्ट की बात कर रहा हूँ, कुछ बच्चों को क्वेश्चन अगर दिखता है तो आप ये समझ जितना हमने सीखा है उतना ही पार्ट कवर किया है। चलिए।